जय श्री राम मित्रों। मित्रों, आपको वाल्मीकि जी के बारे में पता होगा, जो ramayan जैसे महान ग्रंथ के रचयिता थे। इनकी महान रचना से हमें महाग्रंथ ramayan का सुख मिला। यह एक ऐसा ग्रंथ है जिसने हमें मर्यादा, सत्य, प्रेम, भ्रातृत्व, मित्रत्व एवं सेवक के धर्म की परिभाषा सिखाई। मित्रों, मैं इस वीडियो में आप सबको बताऊंगा कि वाल्मीकि जी का जन्म कैसे हुआ, वास्तव में वाल्मीकि जी के माता-पिता कौन थे, उनका असली नाम क्या था, कैसे मिली ramayan लिखने की प्रेरणा, वाल्मीकि जी ने सबसे पहले श्लोक की रचना कैसे की, और साथ ही मैं यह भी बताऊंगा कि वाल्मीकि जी ने ramayan का पहला श्लोक में ही श्राप क्यों दिया। मित्रों, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक विनम्र निवेदन है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए, क्योंकि मैं इस चैनल पर इस तरह की नई-नई जानकारियाँ हिंदू सनातन धर्म के वेद पुराणों में वर्णित सिद्ध चमत्कारी मंत्रों और हिंदू धर्म से जुड़ी व्रत त्योहार पूजा पाठ के वीडियो रेगुलर बेस पर लेकर आता रहता हूं, जिसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप इसका लाभ प्राप्त कर सके। आइए अब वीडियो को शुरू करते हैं। मित्रों, वाल्मीकि जी के जीवन से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। उनका व्यक्तित्व साधारण नहीं था। उन्होंने अपने जीवन की एक घटना से प्रेरित होकर अपना जीवन पथ बदल दिया, जिसके फलस्वरूप वे महान पूजनीय कवियों में से एक बने। यही चरित्र उन्हें महान बनाता है और हमें उनसे सीखने के प्रति प्रेरित करता है। मित्रों, महर्षि वाल्मीकि का नाम रत्नाकर था और उनका पालन जंगल में रहने वाली भील जाति में हुआ था, जिसके कारण उन्होंने भीलों की परंपरा को अपनाया और अपने आजीविका चलाने के लिए डाकू बन गए। अपने परिवार के पालन पोषण के लिए वे राहगीरों को लूटते थे एवं जरूरत होने पर मार भी देते थे। इस प्रकार वे दिन प्रतिदिन अपने पापों का घड़ा भर रहे थे। एक दिन उनके जंगल से नारद मुनि निकल रहे थे। उन्हें देख रत्नाकर ने उन्हें बंदी बना लिया। नारद मुनि ने उनसे सवाल किया कि तुम ऐसे पाप क्यों कर रहे हो? रत्नाकर ने जवाब दिया, अपने एवं अपने परिवार के जीवन यापन के लिए। तब नारद मुनि ने पूछा कि जिस परिवार के लिए तुम ये पाप कर रहे हो, क्या वह परिवार तुम्हारे पाप के फल का भी वहन करेगा?
इस पर रत्नाकर ने जोश के साथ कहा, हाँ बिल्कुल करेगा, मेरा परिवार सदैव मेरे साथ खड़ा रहेगा। नारद मुनि ने कहा, एक बार जाकर उनसे पूछ लो, अगर वे हाँ कहेंगे तो मैं तुम्हें अपना सारा धन दे दूंगा। रत्नाकर ने अपने सभी परिवारजनों एवं मित्रजनों से पूछा, लेकिन किसी ने भी इस बात की हामी नहीं भरी। इस बात का रत्नाकर पर गहरा आघात पहुंचा और उन्होंने दुराचारी के उस मार्ग को छोड़ तप का मार्ग चुना एवं कई वर्षों तक ध्यान एवं तपस्या की, जिसके फलस्वरूप उन्हें महर्षि वाल्मीकि नाम एवं ज्ञान की प्राप्ति हुई और उन्होंने संस्कृत भाषा में रामायण जैसे महाग्रंथ की रचना की। मित्रों, शायद यह बात आपको पता नहीं होगा कि वाल्मीकि बेशक एक डाकू थे और भील जाति में उनका पालन पोषण हुआ, लेकिन वे भील जाति के नहीं थे। वास्तव में वाल्मीकि जी प्रचेता के पुत्र थे। पुराणों के अनुसार प्रचेता ब्रह्मा जी के पुत्र थे। बचपन में एक भीलनी ने वाल्मीकि को चुरा लिया था, जिस कारण उनका पालन पोषण भील समाज में हुआ और वे डाकू बने। जब रत्नाकर को अपने पापों का आभास हुआ तब उन्होंने उस जीवन को त्याग कर नया पथ अपनाया, लेकिन इस नए पथ के बारे में उन्हें कोई ज्ञान नहीं था। नारद जी से ही उन्होंने मार्ग पूछा, तब नारद जी ने उन्हें राम नाम जप करने की सलाह दी। मित्रों, रत्नाकर ने बहुत लंबे समय तक राम नाम जपा, पर अज्ञानता के कारण भूलवश वह राम राम का जाप मरा मरा में बदल गया, जिसके कारण इनका शरीर दुर्बल हो गया, उस पर चींटियां लग गई। शायद यही उनके पापों का भोग था। इसी के कारण इनका नाम वाल्मीकि पड़ा। पर कठिन साधना से उन्होंने ब्रह्मदेव को प्रसन्न किया, जिसके फलस्वरूप ब्रह्मदेव ने उन्हें ज्ञान दिया और रामायण लिखने का समर्थ दिया। जिसके बाद वाल्मीकि महर्षि ने रामायण को रचा। उन्हें रामायण का पूर्व ज्ञान था। मित्रों, आइए अब जान लेते हैं कि वाल्मीकि जी ने सबसे पहले श्लोक की रचना कैसे की। एक दिन ब्रह्म मुहूर्त में वाल्मीकि ऋषि स्नान नित्य कर्म आदि के लिए गंगा नदी को जा रहे थे। वाल्मीकि ऋषि के वस्त्र साथ में चल रहे उनके शिष्य भरद्वाज मुनि लिए हुए थे। मार्ग में उन्हें तमसा नामक नदी मिलती है। वाल्मीकि ने देखा कि इस धारा का जल शुद्ध और निर्मल था। वो भारद्वाज मुनि से बोले, इस नदी का जल इतना स्वच्छ है जैसे कि किसी निष्पाप मनुष्य का मन। आज मैं यहीं स्नान करूंगा। जब ऋषि धारा में प्रवेश करने के लिए उपयुक्त स्थान ढूंढ रहे थे तो उन्हें प्रणय क्रिया में लीन क्रौंच पक्षी के जोड़े को देखा।
प्रसन्न पक्षी युगल को देखकर वाल्मीकि ऋषि को भी हर्ष हुआ। तभी अचानक कहीं से एक बाण आकर नर पक्षी को लग जाता है। नर पक्षी चित्कार करते तड़पते हुए वृक्ष से गिर जाता है। मादा पक्षी इस शोक से व्याकुल होकर विलाप करने लगती है। ऋषि वाल्मीकि यह दृश्य देखकर हतप्रभ रह जाते हैं। तभी उस स्थान पर वह बहेलिया दौड़ते हुए आता है जिसने पक्षी पर बाण चलाया था। इस दुखद घटना से क्षुब्ध होकर वाल्मीकि ऋषि के मुख से अन्यास ही बहेलिए के लिए एक श्राप निकल जाता है। संस्कृत भाषा में बोला गया यह श्राप इस प्रकार है। माम निषाद प्रतिष्ठां त्वमगमः स्वास्तिह समाः यत क्रौञ्च मिथुनादेकम अवधिः काम मोहितम। हे निषाद, तुमको अनंत काल तक प्रतिष्ठा शांति ना मिले, क्योंकि तुमने प्रेम प्रणय क्रिया में लीन असावधान क्रौंच पक्षी के जोड़े में से एक की हत्या कर दी है। श्राप देने के बाद वाल्मीकि ऋषि विचार मग्न हो गए कि यह छंदबद्ध वाक्य उनके मुख से क्यों निकला। यह बात उन्होंने भारद्वाज मुनि को बताई। ऋषि ने कहा, मेरे मुख से यह इतना छंदबद्ध वाक्य क्यों निकला? यह एक आश्चर्य है। यह वाक्य आठ अक्षरों के चार चरण से मिलकर बना है। मैं इस छंदबद्ध वाक्य को अश्लोक का नाम देता हूँ। अश्लोक की उत्पत्ति तो किसी काव्य रचना का आधार होना चाहिए, पर मेरे पास लिखने को तो कोई विषय ही नहीं है। वाल्मीकि यही विचार मंथन करते हुए अपने आश्रम लौट आए। जब वह ध्यान मुद्रा में बैठे तो भगवान ब्रह्मा ने उन्हें दर्शन दिया। ब्रह्मा ने उन्हें नारद मुनि द्वारा सुनाई गई श्री राम कथा का स्मरण कराया। ब्रह्मा ने उन्हें प्रेरित किया और आशीर्वाद दिया कि वो मर्यादा पुरुषोत्तम राम की कथा अश्लोक द्वारा रचकर एक काव्य का निर्माण करे। इस प्रकार ऋषि वाल्मीकि द्वारा संस्कृत के पहले श्लोक की उत्पत्ति हुई और रामायण महाकाव्य का निर्माण भी संभव हुआ। मित्रों, यह जानकारी आपको कैसी लगी? अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक जरूर करना। धन्यवाद।